नमस्कार, मैं नाजमीन खान, आप देख रहे हैं SPN9news। बीते रविवार को जहां भाजपा सरकार ने अपनी धन्यवाद रैली में विपक्ष पर जमकर निशाना साधा, लगातार एनआरसी और सीए के विरोध में जो जनता को भड़काने का काम कर रही है कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, उन सबको लेकर भाजपा सरकार की तरफ से पीएम नरेंद्र मोदी ने अपनी भाषण रैली में जमकर सब पर निशाना साधा है। भाजपा का कहना है कि कांग्रेस की तरफ से ये भ्रम पैदा किया जा रहा है, लोगों को गुमराह किया जा रहा है एनआरसी के नाम पर और सीए को लेकर। लगातार पीएम मोदी ने अपने भाषण में यही कहा है कि कांग्रेस की तरफ से जनता को भ्रमित किया जा रहा है, कांग्रेस की तरफ से अफवाह फैलाई जा रही है कि जो जनता हिंसात्मक हो रही है, जो दंगे कर रही है और जो एनआरसी और सीए को लेकर गलत धारणा लेकर चल रही है जनता, वो सिर्फ कांग्रेस की देन है। वो लगातार कांग्रेस जनता के प्रति रोष पैदा कर रही है। अब आपको बता दें कि हाल ही में सोमवार को अभी सोनिया गांधी की तरफ से भी राजघाट पर धरना है, दोपहर को वो शुरू हो चुका है और उसको लेकर काफी कुछ कहा भी जा रहा है। आपको बता दें कि भाजपा के खिलाफ और एनआरसी और सीए के खिलाफ सोनिया गांधी समेत राहुल गांधी, प्रियंका गांधी गांधी इस सब में नजर आ रहे हैं। लगातार वो इस एक्ट का विरोध कर रहे हैं और एनआरसी का विरोध करते हुए धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और भाषण में भी यही कहते हुए नजर आ रहे हैं कि हम इसका लगातार विरोध करते रहेंगे जब तक इस पर सरकार कोई कड़े फैसले ना ले या बदलाव ना करे। उसको लेकर ये भी कहते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि राहुल गांधी ने सुबह ट्वीट भी किया और ये भी कहा जनता को कि हम राजघाट पर धरना धरने जा रहे हैं, दोपहर को ये धरना होगा, आप सभी से अनुरोध है कि हमारे इस कार्यक्रम में हिस्सा बने और एनआरसी और भाजपा सरकार के साथ उनको विरोध करने के लिए और अपनी बात को रखने के लिए, सरकार के सामने अपनी बात को रखने के लिए हमारे धरने में शामिल हो। वहीं प्रियंका गांधी वाड्रा ने भी ट्वीट किया है, उन्होंने भी यही कहा है कि हम एनआरसी और सीए के खिलाफ विरोध कर रहे हैं और धरना प्रदर्शन करते हुए नजर आएंगे। राजघाट पर उनका धरना होगा। वहीं सोनिया गांधी भी नजर आएंगी। सोनिया गांधी, अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी और पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी और महासचिव प्रियंका गांधी समेत काफी नेता वहां पर मौजूद होंगे। कांग्रेस के सभी नेता, दिग्गज नेता वहां पर मौजूद होंगे और सीए और एनआरसी के खिलाफ धरना प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि जनता के दिल में भी यही भय बैठा हुआ है कि अगर एनआरसी आई तो उनकी नागरिकता को खतरा होगा। ज्यादातर ये खतरा मुसलमानों को होगा, ये कहा जा रहा है, जिसको लेकर भाजपा ने बीते दिन रैली की। ये धन्यवाद रैली थी जहां पर वो कच्ची कॉलोनियों को मालिकाना हक दिलाने को लेकर की गई थी, दिल्ली की जनता को लेकर कहा गया था। अब उसी पर वहां पर ये भी कहा जा रहा है कि रामलीला मैदान में जो भाजपा की रैली हुई थी वहां पर पीएम मोदी ने अपने भाषण में यही कहा है कि भारत की नागरिकता से लेकर भारत के नागरिकों को कोई खतरा नहीं है, उनकी नागरिकता को कोई खतरा नहीं होगा और हमने कभी ये नहीं कहा है कि हम धर्म के आधार पर भारत के ही लोगों को विभाजित करने में लगे हैं। ये सिर्फ कांग्रेस सरकार है, विपक्ष दल है जो लगातार जनता के दिलों में नफरत पैदा कर रहे हैं हमारे प्रति। और वहीं आज सोनिया गांधी समेत सभी दिग्गज नेता कांग्रेस के वहां मौजूद हैं और धरना धर रहे हैं और एनआरसी और सीए का पुरजोर विरोध करते हुए नजर आ रहे हैं। ये इनका धरना प्रदर्शन कितना कारगर साबित होता है ये देखना काफी दिलचस्प होने वाला है कि जनता कितना साथ देती है। क्या एनआरसी और सीए को लेकर लगातार विरोध चलता रहेगा ये, या ये सियासी खेल खत्म होता हुआ नजर आएगा। आपको बता दें कि जहां पर लगातार हर एक पार्टी इसका विरोध कर रही है, बिहार हो, उत्तर प्रदेश, झारखंड, कर्नाटक, असम, कोलकाता, दिल्ली, हर जगह पर इसका विरोध हो रहा है, पूरे देश में विरोध हो रहा है एनआरसी और सीए को लेकर। वहीं भाजपा सरकार ने अपना एक वीडियो भी जारी किया था जिसमें ये समझाया जा रहा था कि विपक्ष के बहकावे में ना आए, विपक्ष बहका रहा है। इस वीडियो के माध्यम से वो एनआरसी का सही मतलब भी बताते हुए नजर आ रहे थे। वहीं पीएम मोदी ने भी अपनी रैली में काफी कुछ कहा और उन्होंने एनआरसी और सीए को लेकर डर, जनता के दिल में जो डर है उसे खत्म करने की बात की। वहीं अब लगातार सोनिया गांधी जो धरने पर बैठी हुई हैं और वो लगातार इसी का विरोध करती हुई नजर आ रही हैं कि एनआरसी और सीए को भारत में लागू हम नहीं होने देंगे और हम जनता के साथ हैं। अभी मुझे दीजिए इजाजत, ऐसी बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए SPN9NEWS।